नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Jobs Today में। दोस्तों, बिहार विधान परिषद 2021 की जो रिजल्ट है उसके बारे में मैंने आपको पिछले दिनों जो है काफ़ी सारी वीडियो में बताया है। अगर आपने नहीं देखा है कि एग्जैक्ट किस डेट को यहाँ पे जो है किस जो है वह मंथ में इसकी रिजल्ट आएगी, तो मैंने उसके ऊपर वीडियो बना दिया है, क्योंकि जो है मैंने ऑफिशियल जानकारी दी है जो ऑफिस के द्वारा बताया गया, ठीक है। तो वहाँ पे आप लोग जाके जो है डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियो देख लीजिए, क्योंकि आपको जो है टॉपिक वाइज वहाँ पे मिलेगी तो आपको वीडियो समझ में जो है आसानी होगी, ठीक है। उसके बाद मैंने जो है वह कल ही बताया था कि आज के डेट में मैं आपको लिए जो है एक वीडियो प्रॉपर जो है डॉक्यूमेंट के ऊपर लाऊंगा कि पोस्ट ऑफिस अटेंडेंट का जो है वह जिन भी कैंडिडेटों का एडमिट कार्ड नहीं है उसे जमा करवा लिया है, आपके पास उसका एक्स्ट्रा कोई कॉपी नहीं है या आपका जो है एडमिट कार्ड वह खो गया है, तो उसके उस जो है सिचुएशन में आप लोग क्या कर सकते हैं और साथ में जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे आप सभी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दिन और कब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, ये तमाम जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, क्योंकि इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन मेरे पास है तो मैं आपको इसी वीडियो में दिखाने भी वाला हूँ। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, पहली बार चैनल पर विजिट करें तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप लोग को पता होगा दोस्तों कि मैं जो भी छोटी बड़ी अपडेट आती है बिहार विधान परिषद या बिहार विधान सभा की तरफ से मैं आप तक जरूर पहुंचाता हूं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देते हैं सभी जानकारी। अब दोस्तों देख सकते हैं विज्ञापन संख्या जो है सेवन ऑब्लिक टू थाउजेंड नाइनटीन की ये जो है वह नोटिस है और बिहार विधान परिषद सचिवालय की है, जैसे कि आप सभी को मैंने बताया है। और आप लोग ये सोच रहे होंगे कि ये नोटिफिकेशन मुझे कहाँ से मिली है, मैं आपको आगे ज़रूर बता दूंगा इसकी जो है वह कहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगी वीडियो में। तो यहाँ पे कहा गया है कि बिहार विधानसभा की तरफ से जो है क्रम पत्र वितरक के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु, तो ये जो है वह जो लेटर डिस्ट्रीब्यूशन का था उसका यहाँ पे जो है वह पोस्ट के लिए वैकेंसी आई थी उसकी यहाँ पे लिस्ट दी गई है। और इसी तरह की जो है आपको कुछ समय पे बाद जो है जब भी रिजल्ट आएगी उसके बाद आपको इसी जगह पर जो है वह कार्यालय परिचारी की लिखा रहेगा और रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु जो है आवश्यक सूचना इस तरह से दिया रहेगा। इसमें कहा गया कि बिहार विधान परिषद सचिवालय के विज्ञापन संख्या सेवन ऑब्लिक टू थाउजेंड नाइनटीन के आलोक के जो संदेश वाहक मैसेंजर संपर्क में है, इसके जगह पे आपको जो है वह कार्यालय परिचारी रहेगा लिखा हुआ। और कहा कहा जाएगा कि जो भी आपका होगा उसके लिए अंतिम परीक्षा पर आपको दे दिया गया है। उसके बाद जो है जो आपका प्रमाण पत्र होता है उसके सत्यापन यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो है आपको परिषद के सचिवालय यानी परिषद सचिवालय पे जो है विस्तृत भवन में दिनांक जो है डेट दे दिया जाएगा कि फलाना डेट को आपको जो है वह दस बजे वहाँ पे पहुँचना है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे बात आती है कि आप लोग को वहाँ पे क्या-क्या जो है वह अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट आपको लेके जानी है, उपस्थित होना है। सबसे पहले आप लोग देखिए, मैं थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहला कहा गया कि ऑनलाइन जो है आवेदन की डाउनलोड प्रति, ठीक है।
ध्यान दीजिएगा। तो आपको जो आपने जो है वह ऑनलाइन किया होगा, जो रजिस्ट्रेशन करते समय आपको एक हार्ड कॉपी मिला होगा, प्रिंट आउट निकलवाए होंगे, तो उसको आपको लेके जाना है। दूसरे नंबर जो आपका एडमिट कार्ड है, ठीक है, वो ले जाना है। नेक्स्ट आपका जो है सभी सफल अभ्यर्थी अपना पहचान पत्र मूल प्रति में अथवा मतदाता पहचान पत्र जो है यहाँ पे, या ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड या पासपोर्ट या आधार कार्ड या ई आधार कार्ड, कलर प्रिंटिंग आदि के जो है साथ उपस्थित होंगे। तो आपको क्या करना है, एक फ़ोटो युक्त जो है कोई भी गवर्नमेंट जो इस अप्रूवल जो है आपको एक जो है डॉक्यूमेंट ले जानी है, जैसे आप लोग को मैंने लिस्ट बता ही दिया है। उसके बाद कहा गया कि चार पासपोर्ट साइज जो है वह आकार का रंगीन फ़ोटो वही ले जाना है जो आपके एडमिट कार्ड पे होगा या आपके जो हार्ड कॉपी पे होगा, वही आपको चार जो है पासपोर्ट साइज फ़ोटो ले जाना है। नेक्स्ट यहाँ पे कहा गया कि मैट्रिक अथवा समकक्ष, तो उसका जो है प्रमाण पत्र आपको ले जाना है, मूल प्रति एवं एक जो है स्वयं हस्ताक्षरित छाया प्रति, यानी कि उसका ओरिजिनल कॉपी और एक जो है उसका जीरोक्स करवा के उस पर जो है अपना सिग्नेचर कर लीजिएगा, उसको ले जाना है। नेक्स्ट यहाँ पे छः नंबर में कहा गया है कि आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र में जिस आरक्षण कोटि का दावा किया गया है उसी आरक्षण कोटि का जो है जाति प्रमाण पत्र मान्य होगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने जो है वह जो कैंडिडेट you are से होंगे तो उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो कैंडिडेट यहाँ पे जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस होंगे तो उनको वहाँ पे अपना जो है कास्ट सर्टिफिकेट बनाना होगा। जो ओबीसी और एससी एसटी होंगे तो उनको उसका जो है वो ओरिजिनल सर्टिफिकेट ले जाना है और एक जो है आप उसका जो जीरोक्स करवा के उस पर सिग्नेचर करके भी ले जाना है, ठीक है। उसके बाद कहा गया कि अनुसूचित जाति के लिए जो है अभ्यर्थी के लिए मूल प्रति एवं एक स्वयं हस्ताक्षरित छाया प्रति ले जाना है, जिसमें जाति प्रमाण पत्र आता है और अस्थायी निवास प्रमाण पत्र यानी कि जो डोमिसाइल होता है आवासीय, उसको भी आपको ले जाना है, ठीक है, ये कहा गया है। उसके बाद जो है जो पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए जो है उसका भी यहाँ पे मैं बता दूँ जाति प्रमाण पत्र, अस्थायी निवास प्रमाण पत्र यानी मूल जो है निवास प्रमाण पत्र और क्रिमिनल जो है रहित प्रमाण पत्र भी आपको ले जाना है। सात नंबर में कहा गया जो अभ्यर्थी प्रमाण पत्रों की जांच में उपस्थित नहीं होंगे अथवा अवंच जो वहाँ पे वांछित प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं करेंगे, यानी ओरिजिनल और सही जो है वहाँ पे अपना जो है वह डॉक्यूमेंट नहीं जो है प्रोवाइड कराते हैं तो उनको अलग से समय नहीं दिया जाएगा। उन और तथा उनकी जो उम्मीदवारी समाप्त करने का जो है परिषद सचिवालय का निर्णय ले सकता है। उसके बाद आपको जो है कोविड नाइन्टीन का सभी जो है प्रोटोकॉल को जो है नियमित रूप से पालन करना है।
अब यहाँ पे हम दोस्तों बात करेंगे, ठीक है, जो जनरल कैंडिडेट होंगे उनको क्या क्या ले जाना है। तो मैंने जो आपको सभी जो यहाँ पे पाँच जो आपका कॉलम संख्या पाँच तक है उस तक आपको सभी डॉक्यूमेंट ले जाना है। एक आपको यहाँ पे जो है अपना आवासीय बनवा लेना है, जो कि आवासीय जो है आपको ले जाना है, ये जनरल वाले के लिए है। अगर आप ईडब्ल्यूएस के लिए जो है अप्लाई किए हैं तो आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा में आपको जो है ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लगने वाला है अनुसूचित जाति के लिए और अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे मैंने जो अलग-अलग से बता ही दिया है। अब बात कर लेते हैं जिन कैंडिडेट के पास जो है वह एडमिट कार्ड नहीं होगा तो उनका क्या करना है। सभी कैंडिडेट को जिनका भी रिजल्ट आएगा उनको तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट के लिए जाना ही है वेरिफिकेशन के लिए, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे जो है वह एडमिट कार्ड नहीं है पास में, क्योंकि एक्स्ट्रा उन्होंने नहीं रखा था। तो हो सकती है आपको सचिवालय के द्वारा इसकी एडमिट कार्ड का जीरोक्स मिल जाए, हो सकता है, लेकिन बहुत कम उम्मीद है। तो इसी थ्रू आप लोग अपना जो है ये कर सकते हैं, ठीक है। और आप लोग जो है वह रिजल्ट तो चेक कर पाएंगे क्योंकि रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू ही आप सभी का यहाँ पे वह आएगा जो आपका परीक्षा फल है, ठीक है। तो बहुत ही कम चांस है कि आपका वहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको सफल रूप से जो है यहाँ पे वह जो रिक्वायर्ड किया जाएगा, क्योंकि अगर आपके पास एक भी अगर डॉक्यूमेंट नहीं रहेगा तो आपको वहाँ पे छांटा जा सकता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों और भी कोई अगर आपके मन में क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। कोई सवाल या सुझाव देना हो तो वो भी कर सकते हैं। मेरे से बात करना हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे आ सकते हैं। और इस पीडीएफ को प्राप्त करना हो तो आप सभी जो है Telegram Group में जरूर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।